Hello friends, welcome back to our YouTube channel Northeast vloggers. आज मैं आप लोगों को हमारे इस XL6 के इंटीरियर के बारे में बताऊंगा, तो इसलिए शुरुआत मैंने अंदर से ही की है। लेकिन आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इस XL6 गाड़ी को लेने से पहले हम लोग दिल्ली घूमने के लिए गए थे, जिसके वीडियोज हम लोगों ने एक के बाद एक अपलोड करना शुरू तो किया था, पर अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। कुछ बीच में वो रह सा गया है और फिर ये गाड़ी की वीडियोस हम लोगों ने डालना शुरू किया। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे साथ बने रहिएगा और दिल्ली के वीडियोस को भी बराबर साथ में देखिएगा, क्योंकि हम लोग बीच बीच में मिलाकर डालेंगे ज़रूर, क्योंकि वहाँ में भी कई हमारे व्यूअर्स ऐसे हैं जो हमारे उन वीडियोस के इंतज़ार कर रहे हैं। तो दिल्ली, आगरा, मथुरा, गोकुल होते हुए हम लोग कैसे यहाँ पहुँचे और क्या-क्या चीज़ हम लोगों ने वहाँ देखी, खासकर श्री कृष्ण जी के गोकुल का वो घर जहां उन्होंने अपना बचपन गुजारा था, तो उस जगह से हम लोग होके कैसे यहाँ पहुँचे, सारी चीज़ों के बारे में आप लोगों को एक एक करके अलग-अलग वीडियो में बताते जाएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा और जिस तरीके से आप लोग हमारी इन गाड़ी के वीडियोज़ को बराबर प्यार दे रहे हैं और देख रहे हैं, साथ में हम लोगों को आगे बढ़ने में मदद कर रहे हैं, उसी तरीके से आप हमारे दिल्ली के वीडियोस और बाकी के दूसरे वीडियोस को भी आप लोग आगे देखें और जो भी पसंद आए आप लोग आगे कमेंट करते हुए साथ में शेयर करते हुए आगे बढ़ें। तो दोस्तों आइए आज मैं आप लोगों को XL6 के इंटीरियर के बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आप लोगों में से जिस किसी ने भी हमारे XL6 वाले पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं, जिसमें हम लोगों ने गाड़ी की खरीदारी से लेकर आज तक सारे एक्सटीरियर के बारे में बताते हुए जो भी वीडियोस बनाए हैं, तो आप लोग उस वीडियो के लिंक ऊपर दिए गए आई बटन के सहारे क्लिक कर कर देख सकते हैं। मैं एक के बाद एक सारे लिंक्स बहुत ही जल्द आप लोगों को देने वाला हूँ, ऊपर में निकलेगा। और आप लोगों से अनुरोध है कि जिस तरीके से आप लोगों ने हमारे इन वीडियोस को लास्ट 15 से लेकर 20 दिनों में देखना पसंद किया है, और उसी तरीके से हम चाहते हैं कि आप हमारे दूसरे वीडियोस को भी देखें। काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे इस चैनल में मौजूद है और आगे भी आप लोगों को एक एक कर कर बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस देंगे हम लोग। तो दोस्तों आइए XL6 के इंटीरियर के बारे में डिटेल में जानते हैं। लेकिन एक बात आप लोगों को मैं और शेयर करना चाहूँगा कि 2023 के XL6 के मॉडल में इंजन में भी काफ़ी मॉडिफिकेशंस की गई है, जिसके चलते गाड़ी को चलाने में भी आपको काफ़ी अलग महसूस होगा पहले 2021 या फिर 22 के गाड़ी से। तो कि क्या फ़र्क है, कैसा है, इंजन में कौन-कौन सी जगह में फ़र्क की गई है, उससे क्या-क्या मॉडिफिकेशंस हुई है, इसके बारे में हम लोग डिस्कशंस करेंगे अलग एक वीडियो में। तो आइए आगे बढ़ते हैं और डिटेल में एक-एक चीज़ के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों आइए सबसे पहले ड्राइवर के दरवाजे से चालू करते हैं और फिर यहाँ से आगे हम लोग अंदर को जाएंगे।
तो देख रहे हैं आप, ये विंडो के बगल में ये बहुत बढ़िया से ये फिनिशिंग दी गई है। और यहाँ ये जो आप देख रहे हैं ये मार्बल फिनिश में दिया गया है। डैशबोर्ड से कंटिन्यूएशन में यहाँ दरवाजे तक ये आती है और ये ऊपर लाइट कलर में ये सिल्वर फिनिश सा दिया गया है, बहुत ही अच्छा लगता है। और ये दरवाज़ा खोलने के लिए जो हैंडल है ये क्रोम फिनिश में आप यहाँ देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर लगता है। ये दरवाजे को लॉक करने के लिए एक बटन है, यहाँ से आप लॉक कर सकते हैं और ऑटो लॉक भी होती है। मैं बताऊंगा आपको सब कुछ। ये जो चार बटन आप यहाँ देख रहे हैं ये चारों पावर विंडोज़ के बटन हैं। एक ये ऑटो बटन है ड्राइवर के विंडो के लिए एक्चुअली, ताकि ड्राइवर का विंडो अगर आप ऑन ऑफ करना चाहें तो एक ही बार में पूरा का पूरा चढ़ जाएगा, पूरा का पूरा या तो उतर जाएगा। तो ठीक उसी प्रकार से आगे बढ़ते हुए मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि यहाँ दो बटन्स दिए गए हैं, देख रहे हैं। एक ये पावर विंडोज़ के फंक्शंस को टोटली डिजेबल करने के लिए दिया गया है। इसको अगर दबा देते हैं, इवन यहाँ से भी पावर विंडो के लिए मैं बटन दबाऊंगा ना तो कोई भी खिड़की कहीं से नहीं खुलेगी। तो इसको अगर उठा के रखूं तो यहाँ से भी ऑपरेट होगी और हर जो भी अंदर ऑपरेशंस के लिए पावर विंडो का बटन दिया गया है वहाँ से ऑपरेट होगा। ये सेंटर लॉक का बटन है, यहाँ से लॉक अनलॉक होता है, देख सकते हैं आप। मैं यहाँ दबाऊंगा तो यहाँ चेंज होगी, आप ध्यान दीजिएगा। मैं यहाँ लॉक कर रहा हूँ, खुला दरवाज़ा है लेकिन फिर भी लॉक अनलॉक होता है, ये देखिए। तो यहाँ से ये लॉक और ये अनलॉक करने का सिस्टम है, ये पूरे दरवाजे को सेंटर लॉक करने का। तो ये जो है गाड़ी के स्पीड से भी रिलेटेड है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। एक बहुत ही बेहतरीन फीचर है, गाड़ी की स्पीड 20 के ऊपर हो जाती है तो सारा दरवाज़ा आपका लॉक हो जाता है। लेकिन इसमें भी एक प्रॉब्लम है, बाद में मैं डिस्कस करूंगा, बताऊंगा मैं आप लोगों को एक अलग वीडियो में। और ये जो पैनल आप लोग देख रहे हैं, ये दो चीज़, ये बाहर में जो आपका OVRM है उसको कंट्रोल करने के लिए है। इससे आप OVRM को एडजस्ट कर सकते हैं। लेफ्ट में लीजिए, लेफ्ट वाला OVRM adjust होगा, या तो ऐसा करके राइट में घुमा लीजिए तो राइट वाला OVRM adjust होगा। फिर इसको आप लोग जैसे में आप लेफ्ट राइट अप डाउन जैसे भी करेंगे उस हिसाब से OVRM आपका लेफ्ट राइट अप या डाउन होकर एडजस्ट होगा। और ये जो है ये OVRM को बंद करने के लिए डायरेक्ट बटन है, इसको अगर आप प्रेस करते हैं रनिंग कंडीशन में अगर गाड़ी स्टार्ट होती तो OVRM आपका खुलता या बंद होता। और ये जो OVRM है इसको आप लोग हाथ से बंद या खुला नहीं कर सकते हैं, खराब हो जाएगी एक्चुअली, करना नहीं है। ये अपने आप जब गाड़ी स्टार्ट होती है ये खुलती है, गाड़ी बंद होती है तो ये बंद हो जाती है ना। कई लोग करते हैं ना कि गाड़ी पार्क कर दिया और हाथ से यूँ ऐसे खींच दिया तो ये खराब हो जाएगी एक्चुअली। और आप ये देख सकते हैं ड्राइवर के लिए ये डोर हैंडल का पोजीशन बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है। इसको पकड़कर अगर दरवाजे को खींचकर अगला बंद करना चाहे तो काफ़ी बड़ा स्पेस है, इसमें कुछ चाहे तो अगला रख भी सकता है।
छोटी मोटी पैकेट या फिर कॉइन्स वगैरह कुछ यहाँ रखने के लिए भी अच्छा स्पेस बनाया हुआ है। और नीचे आप देख सकते हैं ये एक बॉटल होल्डर है, यहाँ सिंगल एक बड़ा बॉटल आ जाएगा। और ये कपड़े वगैरह रखने के लिए काफ़ी बड़ा जगह है, ढाई इंच बाई लगभग छः इंच की ऊपर की चौड़ाई है, नीचे भी लगभग पाँच इंच की चौड़ाई है। तो ये काफ़ी बड़ा जगह है एक्चुअली। और इस दरवाजे में साथ में आपका आता है एक ये बड़ा सा स्पीकर और ऊपर एक बढ़िया सा छोटा ट्यूटर। तो इस गाड़ी में जो इंफोटेनमेंट सिस्टम लगा हुआ है, इन स्पीकर्स के सहारे आप उस इंफोटेनमेंट सिस्टम्स का काफ़ी मज़ा ले सकते हैं। तो आइए यहाँ से आगे चलते हैं, मैं आपको यहाँ पैनल दिखाता हूँ। ये जो कंटिन्यूएशन में मैं आपको बताया, ये यहाँ तक डैशबोर्ड में भी है, आप देख सकते हैं। बहुत ही सुंदर से ये मार्बल फिनिश और ये दिया गया है। साथ में ये नीचे स्टार्ट स्टॉप का इग्निशन का बटन है, इंजन स्टार्ट स्टॉप का। और यहाँ नीचे कुछ खास बटन्स दिए गए हैं, देख रहे हैं। ये आपका स्मार्ट हाइब्रिड का बटन है। ये 360 व्यू को आप अंदर से व्यू कर सकते हैं दोबारा अपने इच्छा अनुसार। ये ट्रैक्शन कंट्रोल है, ये क्या काम करता है, कैसे फंक्शन करता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में अलग से एक दिन बताऊंगा दूसरे वीडियो में। और ये जो है ये हेडलाइट लेवलर का बटन है, ये राउंड राउंड घूमता है, वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा करके। जिस तरीके से आप इसको ऊपर नीचे करोगे वैसे लाइट्स की पोजीशन अप एंड डाउन होती है। तो हेडलाइट को ऊपर नीचे करने का ये एक फंक्शन है जिसके सहारे आप हेडलाइट को ऊपर नीचे कर सकते हैं। और ये यहाँ नीचे जो है ये आप देख सकते हैं, ये ड्राइवर के लिए एक अलग से स्पेस बनाया हुआ है। ड्राइवर कुछ ज़रूरी कागजात अगर यहाँ रखना चाहे तो ये रख सकता है। तो दोस्तों नीचे का हालत को थोड़ा सा आप लोग इग्नोर कीजिएगा क्योंकि यहाँ बारिश का बहुत मौसम चल रहा है, जिसके चलते थोड़ी सी गंदगी यहाँ ज़रूर है। तो ये मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये सामने एक एक्स्ट्रा पेडल है जहाँ आप अपना पैर रख सकते हैं ड्राइविंग के टाइम पर। ये क्लच, ये ब्रेक और ये एक्सेलरेटर, ठीक है। तो इसके इस्तेमाल में भी आप कैसे इस्तेमाल करेंगे और किस तरीके से स्मार्ट हाइब्रिड का जो फंक्शन है वो आप लोग यूज़ में लाएंगे, वो भी मैं बताऊंगा आप लोगों को बाद में एक बार। और धीरे धीरे जब हम लोग यहाँ से ऊपर चलते हैं तो आप देख सकते हैं ये एसी वेंट है। तो इस तरीके के एसी वेंट कई है यहाँ पर, पूरे डैशबोर्ड में चार वेंट हैं और गाड़ी में भी है, यहाँ ऊपर में भी है ये, और यहाँ ग्लास के पास में भी है। तो दोस्तों आज XL6 के इंटीरियर की बातें करते हुए मैं आप लोगों को एक नहीं, दो नहीं, तीन ऐसे चीज बताने जा रहा हूं जो इंटीरियर में मौजूद है, जो शायद ही किसी को मालूम है या फिर कभी किसी वीडियो में भी आप लोगों ने देखा होगा। तो आइए सबसे पहले मैं आप लोगों को डैशबोर्ड दिखाता हूं। देखिए ये जो डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड में लेफ्ट साइड में एक ये बटन है, देख रहे हैं आप, लेफ्ट साइड में ये ये बटन है, ये एयर वेंट है, ठीक है। तो लेफ्ट साइड में एक ये बटन है और इधर राइट साइड में आपको ये बटन मिलेगा।
देख रहे हैं ये क्या है, ये दो बटन क्या है? तो दोस्तों ये जो लेफ्ट साइड वाला बटन जो मैंने अभी आप लोगों को दिखाया, जो थोड़ा सा चौड़ा है और फ्लैट सा है, वो एक्चुअली लाइट सेंसर का बटन है। उसमें जब भी लाइट पड़ती है, वो दिन है कि रात है, वो उस सेंसर के सहारे गाड़ी को मालूम होता है कि वो दिन है कि रात है। अगर रात में हम लोग उसको ब्लॉक कर देंगे तो यहाँ का जो ऑटो फंक्शन है लाइट सेंसिंग का, कोई भी अगर ऑटो फंक्शन यहाँ हम लोग ऑन करते हैं वो नहीं चलेगी। तो आप लोगों को कभी ऐसा नहीं करना है। कभी भी आप लोग डैशबोर्ड में कुछ भी सामान रखते हैं तो ध्यान दीजिएगा कि ये जो सेंसर्स लगे हुए हैं वो आप लोग ब्लॉक ना करें। खासकर लेफ्ट साइड वाला वो लाइट सेंसर और राइट साइड वाला ये, ये क्या है? ये एक्चुअली हीट सेंसर है दोस्तों। बाहर में एक्चुअली जो टेम्परेचर होता है वो गाड़ी को कैसे पता लगता है, क्योंकि इंस्ट्रूमेंटल पैनल में आपको दिखाया जाता है कि बाहर में टेम्परेचर फलाना है, 25 डिग्री है, 26 डिग्री है, वो पता कैसे लगता है? वो दोस्तों यहाँ इससे पता चलता है। ये है वो सेंसर। तो ये जो है ये थोड़ा ऊंचा है और गोलाई में थोड़ा छोटा है लेफ्ट साइड के मुकाबले। तो ये जो है ये सन बीम को सेंस करता है, यानी हीट सेंसर है ये, जिससे बाहर के टेम्परेचर का रीडिंग्स आपको गाड़ी के अंदर मिलता है। और लेफ्ट साइड वाला जो है वो लाइट सेंसर है, जिससे गाड़ी को पता चलता है कि डे है कि नाइट है, दिन हो रही है कि रात हो रही है, ये गाड़ी को पता चलता है। क्योंकि दिन रात के चलते गाड़ी में कई ऐसे ऑटो फंक्शंस हैं, जैसे कि हेडलाइट अगर आप यहाँ ऑटो पोजीशंस में रखते हैं, यहाँ अगर इसमें ये जो हेडलाइट वाला जो सिस्टम है इसको अगर आप लोग ऑटो पोजीशंस पे रखते हैं तो रात होते ही अपने आप लाइट जल जाएगी। आपकी गाड़ी जब भी चल रही होगी रात होते ही अपने आप लाइट जल जाएगी, आपको जलाना भी नहीं है, क्योंकि गाड़ी को पता चल जाएगा उस सेंसर के सहारे कि रात हो रही है, अंधेरा हो रहा है, तो लाइट अपने आप जल जाएगी। तो दोस्तों ये जो हेडलाइट का जो है यहाँ, इसमें तीन चीजें हैं दोस्तों, मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा। एक तो ये सिग्नल का है, आप ऐसे लेफ्ट कर लो तो लेफ्ट सिग्नल, राइट कर लो तो राइट सिग्नल, ठीक है। और ऊपर आप ऐसे खींचोगे तो इसका हाई बीम का चलता है। दूसरा ये जो है पूरा फर्स्ट पैनल जो है ये हेडलाइट का है, या तो ऑफ रखिए या ऑटो पोजीशन में, या फिर ये पोजीशन सेकंड पोजीशन और या फिर ये थर्ड पोजीशन। या सेकंड और थर्ड पोजीशन में भी एक बात है, ये सेकंड पोजीशन पे आप रखोगे तो आपकी गाड़ी की सारी की सारी लाइट्स ऑन हो जाएगी, लेकिन हेडलाइट ऑफ होगा, हेडलाइट ऑन नहीं होगी। लेकिन आप इस पोजीशन में रखोगे तो ऑल लाइट्स ऑन होगी, आपकी गाड़ी की सारी की सारी लाइट्स ऑन होगी। लेकिन ये क्या है, देखिए ये दूसरा वाला ये ऐसे भी घूमता है, ऐसे भी होता है। ये अगर बटन वाले गोल पोजीशंस पे रहो, रखोगे तो आपका ये फॉग लाइट जो है वो ऑफ रहेगा। ये फॉग लाइट का स्विच है एक्चुअली। आप इसको ऐसे करोगे तो ही नीचे वाला फॉग लाइट ऑन होगा, नहीं तो आप इसको इस पोजीशन पे रखोगे तो चाहे आपकी हेडलाइट वाली फुल फुल सेट ऑन होगी लेकिन आपकी फॉग लाइट ऑफ होगी। आपको फॉग लाइट चाहिए तो इसे आपको यूं करके इस पोजीशन पे रखना होगा। तो दोस्तों इसमें तीन चीज़ें हैं, हेडलाइट क्लस्टर, फॉग लाइट और सिग्नल। ये तीन चीज़ें यहाँ राइट में दी हुई है जिसका अलग अलग कंट्रोल आपको मैंने अभी बताया। चलिए इसको ऑफ करते हैं। और दोस्तों ये स्टीयरिंग जो है, इस स्टीयरिंग में भी चार चीज़ें हैं। एक लेफ्ट साइड में इंफोटेनमेंट सिस्टम को कंट्रोल करने का सिस्टम है, राइट साइड में क्रूज कंट्रोल है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये क्रूज कंट्रोल। ये बताऊंगा मैं आपको ये कैसे सेट करना है, क्या है, इसका मैं अलग से वीडियो बना के भी आप लोगों को बताऊंगा। और यहाँ बीच में जो है आप देख सकते हैं ये एक अलग सेट ऑफ कंट्रोल्स है जिसके सहारे आप मोबाइल फ़ोन जो भी आपके यहाँ इंफोटेनमेंट सिस्टम में कनेक्टेड रहेगा उस मोबाइल फ़ोन को ऑन ऑफ कर सकते हैं, यानी कॉल्स आप ले सकते हैं इस बटन से और इस बटन से कॉल्स को रिजेक्ट कर सकते हैं। और ये है स्पीकर का सिस्टम यहाँ का, क्योंकि इस गाड़ी के इंफोटेनमेंट सिस्टम में आपके एंड्रॉयड फ़ोन को कनेक्ट करने के अलावा भी इस गाड़ी का अलग एक इंटेलिजेंस सिस्टम है। अगर आप उनसे बात करना चाहते हैं, यानी गाड़ी के इंटेलिजेंस सिस्टम से आप कुछ बात करना चाहते हैं, तो इस बटन को अगर आप नीचे से ऊपर कुछ यूँ उठाएंगे तो अपने आप यहाँ का जो इंफोटेनमेंट सिस्टम का सिस्टम है वो इंटेलिजेंस का वो चालू हो जाएगा और आपसे बातें करने लगेगा ये इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो आपको पूछेगा कि बताइए मैं आपकी किस तरीके से मदद कर सकता हूँ। और आपकी अगर एंड्रॉयड फ़ोन इस गाड़ी से कनेक्टेड नहीं है तो आपकी और इंफोटेनमेंट सिस्टम की जो बातें हैं वो कंटिन्यू रहेगी। और अगर आपकी एंड्रॉयड सिस्टम इस गाड़ी से कनेक्टेड है तो सीधा वो यही बताएगी कि सॉरी मैं आपका कोई मदद नहीं कर सकता क्योंकि आपकी एंड्रॉयड सिस्टम आप इंफोटेनमेंट सिस्टम से कनेक्टेड है, बोल के वो गायब हो जाएगी फिर। और दूसरा यहाँ जो ये जो पैनल जो मैंने बताया आपको, इस यहाँ के जितने भी बटन्स हैं, ये दो तीन जो भी बटन्स हैं यहाँ के, ये हर बटन को आपको उठाना है। जब भी आप इसका इस्तेमाल करना चाहेंगे ये हर बटन को आपको उठाना है, तभी ये काम करेगा। उठाएंगे तो कनेक्ट होगा, दोबारा इसको उठाएंगे तो डिस्कनेक्ट होगा, एक कनेक्ट के लिए एक डिस्कनेक्ट के लिए। तो दोस्तों यहाँ स्टीयरिंग में तीन पैनल है, मैंने आपको बताया। एक तो ये क्रूज कंट्रोल वाला पैनल है साइड में, ये क्रूज कंट्रोल का बटन है। जब भी आप क्रूज कंट्रोल को इस्तेमाल करना चाहेंगे तो आपको इसे दबाना है और इससे आपको क्रूज कंट्रोल को सेट करना है। और कैंसिल करना चाहेंगे तो इसको दबा के या फिर दोबारा क्रूज कंट्रोल को दबा के भी आप कैंसिल कर सकते हैं। और यहाँ बगल में इंफोटेनमेंट सिस्टम्स के मोड को सिलेक्ट करने के लिए आप रेडियो चलाना चाहते हैं, कुछ अलग चलाना चाहते हैं और क्या-क्या चलाना, ब्लूटूथ चलाना चाहते हैं, क्या ऑपरेट करना चाहते हैं, ये मोड को आपको यूँ दबाएंगे अगर आप इसको अंदर तो ये मोड सिलेक्शन होगी। इसको ऊपर नीचे करेंगे तो वॉल्यूम का कंट्रोल होगा और ये लेफ्ट राइट वाला बटन है उसको अगर आप दबाएंगे तो आपका सीन चेंज होगा, यानी पहला गाना बज रहा है तो जंप करके दूसरे गाने पे चले जाओगे आप। तो उस तरीके से आप चेंज कर सकते हैं। और एक ये जो है ये आपका म्यूट बटन है, ये बटन खाली है, ठीक है, ये म्यूट बटन है, ये आप म्यूट कर दोगे तो पूरा इंफोटेनमेंट सिस्टम आपका म्यूट हो जाएगा और दोबारा दबाने पे वापस चालू भी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस स्टीयरिंग क्लस्टर में यही चीज़ है, है लेकिन एक यहाँ एयरबैग भी मौजूद है बीच में, खुदा ना खास्ता अगर कभी ज़रूरत पड़े तो ये एयरबैग खुलकर आपका जान भी बचाएगा।
तो दोस्तों इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। हमारे XL6 के इंटीरियर के आगे आने वाले वीडियोस को बराबर देखने के लिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप लोगों में से जो भी इस चैनल में नए हैं वो तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और आगे आप लोग बेल बटन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम लोग हमारे नए वीडियोज़ डालें आप लोग बराबर उन वीडियोज़ को देख पाएँ। तो बहुत ही जल्द मिलेंगे, धन्यवाद।